हेलो एवरीवन, आप सभी का हमारे चैनल पे स्वागत है बच्चों। तो आज के वीडियो में मैं पेपर लेके आ गया हूँ, ठीक है, पेपर फॉर्मेट में है और ये सारे क्वेश्चन एनसीईआरटी पैटर्न पर आधारित हैं और सभी हिंदी मीडियम बोर्ड्स के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हालांकि ये जो पेपर है वो एमपी बोर्ड का है, लेकिन जो क्वेश्चन है वो सभी हिंदी मीडियम बोर्ड्स के लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये एनसीईआरटी पैटर्न पर आधारित है, ठीक है। तो वीडियो को पूरा देखना अगर आप कुछ सीखना चाहते हो तो। अगर ऐसे वीडियो आपको डेली चाहिए तो वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर कर देना। चलिए पहले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। हमसे क्या बोल रहे हैं, सही विकल्प चुनकर अपना उत्तर देना है आपको। कह रहे हैं ये जो हमारा फंक्शन x है, फंक्शन x क्या दे रहा है, पाँच एक्स, और फंक्शन वास्तविक संख्या से वास्तविक संख्या में जा रहा है, तो ये फंक्शन क्या है, एक क्या की है या आच्छादक है। तो मैं आपको जो भी क्वेश्चन कराऊंगा विद लॉजिक एंड विद सारे चीज़ों के रख के कराऊंगा। पहले हम एकाकी की बात करते हैं। एकाकी देखो, क्या ये एकाकी है, यहाँ आपका x होता है और यहाँ आपका y होता है, और ये वास्तविक संख्या से वास्तविक संख्या में जा रहा है। इसके पास पूरी वास्तविक संख्या और इसके पास पूरी वास्तविक संख्या है। एफ एक्स को हम y कहते हैं और एफ एक्स किसके बराबर है, पाँच एक्स के बराबर है। सपोज करो x के जगह पर आपने ज़ीरो रखा तो ज़ीरो गुणा पाँच क्या होगा, ज़ीरो होगा। आपने एक रखा है x के जगह पर, एक गुणा पाँच क्या होगा, पाँच होगा। आपने माइनस का दो रखा है तो दो पंजे माइनस का दस होगा। तो जो एक इनपुट है वो एक ही आउटपुट दे रहा है, एक इनपुट एक ही आउटपुट दे रहा है, कोई रिपीट हो रहा है क्या, नहीं। तो ये एकाकी है। उसके बाद देखो नंबर टू, आच्छादक। आच्छादक क्या होता है कि हर एक का प्रतिचित्रण यहाँ मिलना चाहिए, हर एक का प्रतिचित्रण क्या होना चाहिए, मिलना चाहिए। आच्छादक में क्या होता है, y बराबर आपने क्या माना है, y बराबर आपको पाँच एक्स दे रखा है, तो x बराबर क्या होगा, पाँच बट्टे y, है ना, सीधा सा संबंध है। आप यहाँ देखो, ये आपका x है, ये आपका y, और x बराबर क्या है आपके पास, y बट्टे पाँच। यहाँ पर पूरा आ रहा है और इसके बाद पूरा आ रहा है, ठीक है। सह प्रांत का प्रत्येक अवयव का प्रतिचित्रण आपको प्रांत में मिलना चाहिए। Y आप जीरो रखोगे, जीरो के बट्टे में पाँच, जीरो मिलेगा, प्रतिचित्रण मिल गया। Y की जगह पे माइनस एक रख दो तो यहाँ पर माइनस के एक बट्टा पाँच मिलेगा, दो रखो दो बट्टा पाँच मिलेगा। मतलब कुछ भी आप सोचोगे उसका प्रतिचित्रण यहाँ पर मिलेगा ज़रूर, खाली नहीं छूट रहा है। तो ये एकाकी भी है और ये आच्छादक भी है। ये क्या है, आच्छादक भी है। ये वन वन और ऑन टू दोनों है, ठीक है। एकाकी और आच्छादक दोनों है। एकाकी है, बहु एकाकी है, एफ एकाकी है परंतु आच्छादक नहीं है, ठीक है।
पहला ऑप्शन देखो एक की आच्छादक है, यानी पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, एक की आच्छादक है। अगले वाले प्रश्न में आ जाते हैं। अगर आपको इसके पीडीएफ चाहिए तो हमारा टेलीग्राम चैनल आपको मिलेगा, उसको जाके डाउनलोड कर लेना, मतलब ज्वाइन हो जाना, फ्री में आप पा सकते हैं। और हमारा जो एप्लीकेशन है, ठीक है, उस पर जाके करेंगे तो भी ये सारे नोट्स वगैरह वहाँ पर आपको मिल जाएंगे फ्री में। अगले प्रश्न में हम आ जाते हैं। ये जो प्रश्न है, कह रहे हैं इसका मान किसके बराबर होगा, मुख्य मान पर आधारित प्रश्न है, हर साल एग्जाम में आते ही आते हैं। तो देखो एंगल पॉजिटिव होने पर तो कोई दिक्कत होती नहीं है, क्या यहाँ पर अंडररूट तीन है ना, तो कोई दिक्कत नहीं है। अभी चलो एक साथ हल करेंगे। सेक इनवर्स माइनस का थीटा, तो क्या होता है, आपको सूत्र पता होगा ना, सेक इनवर्स माइनस थीटा क्या होता है, pi minus sec inverse theta होता है, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा क्या आ जाएगा, पाई माइनस के सेक इनवर्स थीटा की जगह पर क्या माइनस दो, ये आ जाएगा। अब इसको हल करते हैं। अब देखिए इधर टेन इनवर्स है, इसका मान भी टेन में सोचो, टेन अंडर रूट तीन का मान क्या होता है, टेन साठ, टेन साठ का मान अंडर रूट तीन होता है, साठ बोले तो pi by three, pi sec inverse है। अब किसका मान दो होता है बताओ, कॉस साठ का मान एक बट्टे एक बट्टे दो होता है, यानी कि सेक साठ, यानी कि pi by three, sec pi by three का मान दो होता है। तो सेक इनवर्स सेक हटा, टेन इनवर्स से टेन हटा, यहाँ बचा पाई बाई थ्री, यहाँ क्या बचा पाई बाई थ्री, ठीक। और इसको हल कर लेंगे, ठीक है, पाई और यहाँ से माइनस के पाई बाई थ्री, तो देखो पाई बाई थ्री, इसको हल करोगे तीन पाई में से एक पाई घटाएंगे, क्या बचेगा दो पाई बाई थ्री, लॉस ऑफ आ जाएगा थ्री, तो पाई में से दो पाई घटाएंगे, आंसर आ जाएगा माइनस के पाई बाई थ्री, ठीक है। ऑप्शन नंबर ये जो बी है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक। अगले प्रश्न में आ जाओ। प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक कर लें। इस टाइप के ढेर सारे क्वेश्चन मैंने ऑलरेडी करा रखे हैं। अगर आप चाहते हैं कि सर ऐसे ही अच्छे अच्छे प्रश्न आप डेली लेके आओ, तो मैं चाहता हूँ कि अच्छा अच्छा लाइक करो, अच्छा अच्छा कमेंट करके शेयर करो, ठीक है। जितने ज़्यादा लाइक्स करोगे उतना मुझे मोटिवेशन मिलेगा अच्छी वीडियो बनाने के लिए, ऐसे डेली वीडियो बनाने के लिए। ए मुझे ये दे रखा है और मुझे बोल रहा है कि A plus A dash, A dash का मतलब परिवर्त आव्यूह आई के बराबर है, तो अल्फा का मान क्या होगा, ठीक है, अल्फा का मान क्या होगा ये आपको बताना है। सो देखो दोस्तों, हमें प्रश्न में क्या दे रखा है तीसरे वाले में, A plus A dash I के बराबर है, तो ए मेरे पास क्या है, cos alpha sine alpha minus के साइन अल्फा cos alpha. A dash क्या होता है, जो पहला रो होता है वो पहला कॉलम बन जाएगा कॉस अल्फा माइनस के साइन अल्फा, और यहाँ लग जाएगा sine alpha cos alpha. I I का मतलब क्या होता है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स वन ज़ीरो ज़ीरो वन, ठीक है। इस संगत मैट्रिक्स जुड़ जाएंगे, cos alpha cos alpha two cos alpha आ जाएगा, ठीक है। ये मैट्रिक्स और ये मैट्रिक्स के बराबर है, तो इसका जो संगत पद होगा इसके बराबर होगा, पूरे हल करने की जरूरत नहीं है। तो कॉस अल्फा ये दो गुणे में इधर के क्या हो जाएगा बट्टे में, इधर कॉस है बराबर है, इसका मान भी कॉस में सोचो, कॉस साठ यानी कि पाई बाई थ्री, कॉस से कॉस हटा, अल्फा का मान क्या आ जाएगा पाई बाई थ्री, साठ डिग्री, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। अगले प्रश्न में आ जाओ, कह रहे हैं यदि ए एक टू इंटू टू कोटि का वर्ग आव्यूह हो तो इसका मान क्या होगा। तो देखो जो भी आपको एक नियम पता होगा कि अगर आप किसी सारणिक में के से गुणा करके उसका मॉडुलस मतलब सारणिक निकालते हैं तो के जिस जिस भी ऑर्डर का होता है पावर में वो लग जाता है, अंदर वो सारणिक आ जाता है। तो यहाँ के के स्थान पर क्या है पाँच और एन के स्थान पर क्या दो, टू इंटू टू ऑर्डर का मैट्रिक्स है यानी एन के स्थान पर दो है और यहाँ सारणिक हो जाएगा यानी कि पाँच बजे पच्चीस सारणिक ए हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है जी। मैंने पूरी एनसीईआरटी बढ़ा रखी है, नई वाली पुरानी वाली, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी, आप जाके देख सकते हैं। अगला बोल रहे हैं कि पी ए इतना है, पी बी इतना है, तो पी ए अपॉन बी का मान क्या होगा। तो पी ए अपॉन बी इसका सूत्र होता है पी ए इंटरसेक्शन बी बट नीचे बी है ना, बी लग जाता है, और पी बी क्या दे रखा है ज़ीरो, इसका मान कुछ भी हो इट डजेंट मैटर, इसका मान ज़ीरो बोल रखा है, और किसी के बट्टे में ज़ीरो हो तो वो क्या होता है अपरिभाषित, परिभाषित नहीं होता है। ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। ये सारणिक ज़ीरो के बराबर है, सारणिक है ना, तो इसकी गुणा इसके साथ एक्स गुणा एक्स, एक्स स्क्वायर माइनस अट्ठारह दूनी छत्तीस, ज़ीरो है तो एक्स स्क्वायर माइनस का छत्तीस इधर आके प्लस का छत्तीस, तो एक्स का मान क्या हो जाएगा प्लस माइनस छः। तो ऑप्शन नंबर ये जो बी है वो सही हो जाएगा, प्लस माइनस छः। कहीं पे भी डाउट हो, दिक्कत हो, परेशानी हो, आप प्रश्न को दोबारा ज़रूर देखें, ठीक है। अब आते हैं हम रिक्त स्थान भरने वाले प्रश्न लिए हैं, सिंपल सिंपल क्वेश्चन है। क्वेश्चन पहला वाला क्या बोल रहा है, ये y दे रखा है तो डी वाई बटा डी एक्स क्या होगा बताओ भाई। यहाँ आ जाते हैं, y हमारे पास है, देखो e की पावर में क्या है अंडर रूट एक्स, और टोटल की पावर अंडर रूट, अंडर रूट का मतलब क्या होता है घात में आधा। जब भी हम अवकलज करते हैं तो पहले किसका अवकलज होता है, पहले होता है power n x n minus one, power सामने आ जाएगा ठीक, और एक घात क्या होगी, कम हो जाएगी। पावर सॉल्व हो गया, डी बट्टा डी एक्स। अब अंदर जो बैठा है उसका अवकलज होगा ए की पावर अंडर रूट एक्स, एक बट्टा दो ए की पावर अंडर रूट एक्स, और यहाँ से घात में क्या बचेगा, माइनस के आधा, ठीक। ए की पावर एक्स का अवकलज ए की पावर एक्स ही होते हैं, एक्स में यहाँ अंडर रूट एक्स है, ई का हो चुका है। अब पावर में जो भी बैठा है उसका अवकलज होगा डी बट्टे डी एक्स। अंडर रूट का मतलब क्या होता है, आधा, है ना। अब इसका करेंगे तो ये एक बट्टा दो माइनस का आधा है, नीचे आके क्या हो जाएगा, प्लस का आधा, आधा का मतलब क्या होता है, अंडर रूट, ए की पावर अंडर रूट एक्स, और यहाँ पर क्या है, ए की पावर अंडर रूट एक्स, इसकी पावर एक है। अच्छा, अब इसका अवकलज करेंगे एक्स की पावर एन, तो n x n minus one, ठीक है। तो देखो बट्टे बट्टे में क्या आ गया, एक बट्टे चार, इसकी घात एक है, अंडर रूट का मतलब आधा, एक में से भाग देने पे घातें घटती हैं तो आधा बचेगी, है ना, आधा बचेगी, इसकी पावर आधा और इसकी पावर एक, भाग देने पे घातें घटती हैं और यहाँ से माइनस का आधा बचेगा, ठीक है ना, एक्स की पावर माइनस के आधा। तो इसको ढंग से लिखो, ए की पावर अंडर रूट एक्स, आधा का मतलब अंडर रूट बट्टे में है चार, ये माइनस का आधा नीचे के प्लस का आधा होगा, आधा का मतलब क्या होता है अंडर रूट। तो ये हमें हमारा उत्तर मिलेगा। इसको लिखना है रिक्त स्थान में, ठीक है। भले ही रिक्त स्थान दे दिया है, बिना हल किए थोड़ी ना मिलेगा, रिक्त स्थान भर दोगे, छू मंत्र बोल के थोड़ी ना भर सकते हैं। अगले प्रश्न में हम आ जाते हैं, क्या बोल रहा है कि हमसे क्या बोल रहा है, वृत्त के क्षेत्रफल में परिवर्तन की दर प्रति सेकंड त्रिज्या आर के सापेक्ष, जबकि आर का मान पाँच सेंटीमीटर है, क्या होगी। ठीक है, क्षेत्रफल परिवर्तन की दर निकालना है। तो मैं आपको चित्र बना के दिखाता हूँ। ये हमारे पास वृत्त है, मान लेते हैं कि वृत्त की त्रिज्या आर है। जब आर का मान पाँच सेंटीमीटर हो, किसके सापेक्ष, आर के सापेक्ष निकालना है क्षेत्रफल के परिवर्तन की दर। क्षेत्रफल क्या होता है वृत्त का, पाई आर स्क्वायर. क्षेत्रफल के सापेक्ष, तो क्षेत्रफल के सापेक्ष हम अवकलज कर देंगे डी ए बट्टा D R, pi R square का प्लस क्या हो जाएगा टू आर. आर का मान क्या बोल रखा है पाँच, तो पाँच दूनी दस पाई। तो क्षेत्रफल है, क्षेत्रफल का मात्रक क्या होता है सेंटीमीटर स्क्वायर, और त्रिज्या का मात्रक क्या होगा सेंटीमीटर। ये पूरा हमारा आंसर आएगा, इसे पूरा लिखना पड़ेगा, ठीक है, सिर्फ दस पाई लिखने से काम नहीं चलेगा। तो ये हमें हमारा उत्तर मिल गया। अगले वाले पार्ट में आ जाओ कि इसका मान क्या होगा, इंटीग्रेशन है, ध्यान रखिएगा। सो देखिए शानदार क्वेश्चन है। इस टाइप के क्वेश्चन करने से तो आपका दिमाग खुलता है और ऐसे प्रश्न आपको एनसीईआरटी में डायरेक्ट कभी नहीं मिलेंगे, ठीक है। सिर्फ एनसीईआरटी करके अगर आप सोच रहे हो कि मैं टॉपर बन जाऊंगा, ऐसा नहीं हो सकता। आपको विगत वर्षों के प्रश्न पत्र करने पड़ेंगे। अगर मैं कोई क्वेश्चंस करा रहा हूँ तो भाई वो ये मत देखो किस बोर्ड का है, वो तुम्हारे में भी आ सकता है। तुम्हें ये नहीं देखना है कि सर यूपी बोर्ड लिख दिया है, सर ने एमपी बोर्ड लिख दिया है, सर ने बिहार बोर्ड लिख दिया है, तो सिर्फ वही बच्चे देख सकते हैं। नहीं, वो क्वेश्चन सबके लिए इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि एनसीईआरटी बेस्ड है, वो क्वेश्चन आपके में भी आ सकता है, ठीक है ना। तो आप जानते हैं sine inverse x plus cos inverse x का मान क्या होता है, पाई बाई टू। एक्स का सापेक्ष समाकलन करना है तो पाई बाई टू क्या हुआ, कांस्टेंट, बाहर आ जाएगा डी एक्स। डी एक्स का समाकलन क्या होता है, एक्स, सो आंसर आ जाएगा पाई एक्स बट्टे दो, इंटीग्रेशन खत्म तो सी जोड़ देते हैं, जहां सी हमारा क्या होता है, एक समाकलन नियतांक होता है, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं, कह रहे तीन कोटि वाले किसी अवकल समीकरण के विशिष्ट हल में उपस्थित स्वेच्छ अचरों की संख्या कितनी होती है। अब यहाँ इसने बोला है विशिष्ट हल, तो विशिष्ट हल में कोई स्वेच्छ अचर नहीं होता है, आंसर लिखोगे जीरो। अगर यहाँ पर विशिष्ट की जगह लिखता ना व्यापक हल, तो जितनी कोटि होती है उतने ही स्वेच्छ अचर होते हैं। अगर विशिष्ट की जगह यहाँ मैं व्यापक कर दूं तो यहाँ क्या लिखना होता है उत्तर में तीन, क्योंकि विशिष्ट बोला है तो आंसर जीरो आएगा, ठीक है। कह रहे त्रिभुज की तीनों भुजाओं को क्रम में लेने पर उनका सदिश योग कितना होता है, आप लिखोगे जीरो होता है, ठीक है। कह रहे हैं एक्स वाई जेड के दिक कोसाइन क्या होती है, एक्स अक्ष के लिए पता है क्या होता है, वन कॉमा जीरो जीरो, ये एक्स अक्ष का होता है, वाई अक्ष का होता है जीरो वन जीरो और जेड अक्ष का होता है जीरो जीरो वन, ठीक। ये समाकलन के एक प्रमेय है, सात दशमलव छः का प्रश्नावली का प्रमेय है। ई की पावर एफ एक्स और उसी का अगर अवकलज मौजूद हो तो इंटीग्रेशन क्या होता है, ई की पावर एक्स फंक्शन एक्स, समाकलन खत्म, सी जोड़ देंगे, जहां सी हमारा समाकलन नियतांक होता है, ठीक है। ये सब कुछ पढ़ा रखा है, ऐसा एक भी क्वेश्चन नहीं है जो आपने कभी पढ़ा ना हो, जो आपने कभी देखा ना हो, ठीक है। अब मिलाओ भाई, देखो आ, ये इधर है और ये चीज़ इधर है, मिलाना है आपको, ठीक है। सो टेन एक्स का अवकलज क्या होता है, लॉग कॉट एक्स का अवकलज क्या होता है, लॉग साइन एक्स, सेकंड का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। साइन टू एक्स का अवकलज क्या होता है, साइन टू एक्स का अवकलज क्या हो जाएगा, अवकलज करोगे तो अगर वाई आपके पास साइन टू एक्स है, अवकलज करोगे आप तो साइन टू का अवकलज क्या होगा, कॉस टू एक्स, और एक्स का जो भी गुणज होगा वो गुणे में लग जाएगा, यानी कि कॉस टू एक्स गुणा टू, तो ये इस वाले का आंसर क्या हो जाएगा, two cos two x, D हो जाएगा, ठीक। उसके बाद देखो सेक एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, log sec x plus tan x होता है, और इसका देखो कॉस गुणा कॉस, कॉस स्क्वायर एक्स, माइनस साइन गुणा साइन साइन स्क्वायर एक्स। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है? कॉस टू एक्स का फॉर्मूला होता है। कॉस टू एक्स इसका फॉर्मूला होता है। कहीं लिखा है कॉस टू एक्स? जी बिल्कुल, यहाँ लिखा हुआ ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। और टेन एक्स का जो इंटीग्रेशन होता है माइनस के रूप में लिखोगे तो ये होता है माइनस के लॉग कॉस एक्स, ये फॉर्मूला हुआ। अगर पॉजिटिव में लिखोगे तो लॉग सेक एक्स होता है। सेक एक्स का जो इंटीग्रेशन होता है वो होता है log sec x plus tan x. Cosec बच गया, कॉसेक एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है? ये वाला E number, log cosec x minus के कॉट एक्स प्लस सी, ठीक है। यहाँ एक ऑप्शन ज़्यादा होता है, ये सेक स्क्वायर एक्स आपको ज़्यादा दे रखा था। आ गया, कोई डाउट तो नहीं है? चलिए आगे बढ़ते हैं। ये सारे ये जो क्वेश्चन ऐसे हैं ना, ये तो और भी अच्छे प्रश्न है, ये आपके दिमाग को पूरा टेस्ट कर रहा है भाई, तुमने क्या क्या पढ़ा है पूरा टेस्ट कर रहा है। एक नंबर पूछा है कि तुच्छ संबंध किसे कहते हैं? ट्रिवियल रिलेशन कहते हैं। तुच्छ को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? Trivial relation. तो देखो आपको क्या लिखना है, आप इसे चार्ट के फॉर्म में भी बना सकते हो। तो जो तुच्छ संबंध होता है ऐसे लिख देना, तुच्छ संबंध जो होता है वो दो चीज़ों से मिलकर बना होता है, नंबर वन नंबर टू। कि संबंध क्या होता है? जो तुच्छ संबंध होता है उसे होना होता है आ, क्या बोलते हैं, सार, सार्वत्रिक, हिंदी में बोलते हैं ना, सार्वत्रिक संबंध होना चाहिए। सार्वत्रिक संबंध प्लस रिक्त संबंध, दोनों के कॉम्बिनेशन को हम क्या कहते हैं? तुच्छ संबंध कहते हैं, रिक्त संबंध, ठीक है। इतना लिख दोगे एक नंबर मिल जाएगा। किसे कहते हैं ये पूछ रहा है आपसे। अगला वाला क्वेश्चन है साइन इनवर्स एक बट्टे अंडर रूट दो का मुख्य मान क्या होगा? पाई बाई फोर होगा। आंसर देख के पता लग जा रहा है। देखो तो भी मैं करके दिखाता हूँ। वाई मान लोगे साइन इनवर्स है एक बट्टा अंडर रूट दो है, ठीक है। जितने भी पेपर मैं सॉल्व कराऊंगा सारे पेपर को मैं पेपर पेन से ही कराऊंगा, ठीक है। ये मत सोचो कि सर ये डिजिटल बोर्ड में कराएंगे, उतना टाइम नहीं हो पाता है ना। तो देखो यहाँ एंगल पॉजिटिव है, कोई दिक्कत नहीं है, बाहर साइन इनवर्स है, इसका मान साइन में सोचो, साइन पाई बाई फोर का मान होता है एक बट्टे अंडर रूट दो, साइन इनवर्स साइन हट जाएगा तो आंसर क्या आ जाएगा पाई बाई फोर। तो इसका जो मुख्य मान होगा वो पाई बाई फोर होगा। कितना होगा दोस्तों? Pi by four. अगला बोल रहे हैं स्तंभ आव्यूह किसे कहते हैं? स्तंभ आव्यूह, जैसे मैं एग्जाम्पल दे के दिखाऊं, स्तंभ आव्यूह ये जैसे वन टू थ्री लिख दिया स्तंभ आव्यूह। इसमें कितने रो हो गए? एक दो तीन, कॉलम कितना हुआ? एक। तो स्तंभ आव्यूह क्या होता है? वह आव्यूह वह आव्यूह जिसमें एक एक स्तंभ होता है उसे हम स्तंभ आव्यूह कहते हैं। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। कह रहे हैं इस सदिश का परिमाण क्या होगा, सदिश जो हमें दे रखा है उसका परिमाण निकालना है। बहुत ही आसान है। मान लेते हैं सदिश का नाम ए वेक्टर है, जो कि हमें दे रखा है आई प्लस जे प्लस के। इसका परिमाण निकालना, परिमाण मतलब मॉडुलस। तो क्या होता है, आई जे के है ना, आई का गुणज क्या है, कुछ नहीं तो एक, एक का वर्ग, जे का गुणज क्या है एक, एक का वर्ग, के का गुणज क्या है एक, एक का वर्ग, वह वर्ग करके जोड़ देना होता है। तो ये आ जाएगा एक प्लस एक प्लस एक, यानी कि अंडर रूट तीन। तो इसका जो परिमाण का मान होगा वो कितना होगा, अंडर रूट तीन होगा। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है। आगे बढ़ते हैं। कह रहे हैं ए और बी स्वतंत्र घटना है, हर साल एग्जाम में आता है। देखो पांचवा प्रश्न है, अगर ए और बी स्वतंत्र घटना है तो यहाँ लिखेंगे चूंकि ए व बी स्वतंत्र घटना है, अगर ए और बी स्वतंत्र घटना है तो प्रायिकता ए इंटरसेक्शन बी का जो मान होता है वो होता है P A into P B के बराबर। ये एक संबंध होता है स्वतंत्र घटना की, एक खूबी होती है। ठीक, हमें क्या दे रखा है, पी ए दे रखा है, पी बी दे रखा है, पी बी अपॉन ए का मान निकालना है। अब देखो पी बी अपॉन ए का जो सूत्र होगा वो क्या होगा, बी इंटरसेक्शन ए बट्टे में नीचे ए है ना, ये होगा, ये हमें निकालना है। पी ए दे रखा है, ऊपर वाला नहीं दे रखा है, तो ऊपर वाला हम निकालेंगे। देखो पी बी इंटरसेक्शन ए लिखूं या ए इंटरसेक्शन बी लिखूं, बात एक ही होती है, क्योंकि ये स्वतंत्र घटना है तो हमें मालूम है कि P A into P B के बराबर होगा। ठीक है, पी ए मुझे क्या दे रखा है प्रश्न में, जीरो दशमलव तीन, पी बी दे रखा है जीरो दशमलव चार, चार तिया बारह दशमलव दो स्थान के बाद। ठीक है, अब ये मान हम यहाँ पर रख देंगे, ये मान मुझे मिल चुका है जीरो दशमलव एक दो, और पी ए का मान कितना है जीरो दशमलव तीन, पीछे मैं जीरो एक बढ़ा सकता हूँ, दो स्थान के बाद दशमलव हट गया, तो ये क्या हो जाएगा, काटोगे तो तीन ढाई तीस, तीन चौको बारह, दशमलव एक स्थान के बाद पॉइंट फोर आ जाएगा। सही किया ना, पी क्या दे रखा है पॉइंट, ठीक है, तीन ढाई तीस, तीन चौके बारह, ठीक है, ये हमें हमारा उत्तर मिल जाएगा। कहीं पे भी डाउट हो दोबारा ज़रूर देखें प्रश्नों को। अगले वाले में आ जाते हैं।
हमसे क्या बोल रहे हैं कि इसका मान बताओ भैया क्या होगा छठे वाले में देखो। ठीक, तो सारा आपकी बेसिक नॉलेज को चेक कर रहा है। Sec inverse x plus cosec inverse x, x का कंडीशन भी ध्यान रखना क्या दे रखा है। Sec inverse x plus cosec inverse x का मान क्या होता है, पाई बाई टू। तो cos pi by two cos नब्बे का मान क्या होता है, ज़ीरो। तो आंसर आ जाएगा ज़ीरो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कह रहे हैं एक उत्पाद की x इकाइयों से प्राप्त कुल आय रुपयों में इतनी है, जब x का मान पंद्रह हो तो सीमांत आय ज्ञात कीजिए। सीमांत आय निकालनी है। देखो बहुत ही आसान प्रश्न है, सीमांत आय निकालना है। आर एक्स, आर एक्स मुझे क्या दे रखा है, थ्री एक्स स्क्वायर प्लस छत्तीस एक्स प्लस पाँच। मुझे सीमांत आय निकालनी है तो मुझे क्या करना होता है, एक बार अवकलज करना होता है। एक्स स्क्वायर का अवकलज क्या होता है, टू एक्स, यहाँ से छत्तीस एक्स का अवकलज एक और कांस्टेंट पाँच का अवकलज जीरो, तो ये आ गया तीन दूनी छः एक्स और ये छत्तीस कम छत्तीस आर डैश एक्स। हमें क्या बोल रखा है, एक्स बराबर किस पर, पंद्रह पर। तो एक्स बराबर पंद्रह पर, जहाँ जहाँ एक्स है ना वहाँ पर मुझे पंद्रह रख देना है। पंद्रह छक्का नब्बे और ये छत्तीस, तो ये कितना हो जाएगा एक सौ छब्बीस। तो सीमांत आय जो हमारी होगी वो एक सौ छत्तीस, सॉरी एक सौ छब्बीस रुपये होगी। कोई दिक्कत या कोई परेशानी बताइए, नहीं होनी चाहिए। तो ये क्वेश्चन भी आराम से बन गया। अब आते हैं अगले प्रश्न में। सत्य सत्य बताना है कि ये कथन सही है या गलत है। तो कोई दिक्कत नहीं है भाई, सत्य सत्य बताने के लिए भी तो हल करना पड़ेगा ना। कह रहे हैं ये जो अवकल समीकरण है इसकी कोटि दो है। कोटि का मतलब कितनी बार अवकलज है अधिकतम, उसे कोटि कहते हैं। तो देखो अधिकतम अवकलज कितनी बार हुआ है, दो बार हुआ है, तो कोटि दो है। तो ये जो कथन है वो बिल्कुल सही है। और जहां से हम कोटि चेक करते हैं वहीं से हम घात देखते हैं। ठीक है, ये बहुपद के रूप में है, अवकल समीकरण के बहुपद के रूप में है। तो यहाँ से कोटि हमारी दो मिली है तो उसी की पावर देखेंगे। अगर इस प्रश्न में घात बोलता तो घात कितनी है, एक। तो ये कथन सही है। ये ए है, ये बी है, इनके बीच का कोण साठ डिग्री होगा, ये ये बोल रहे हैं। तो कोण निकालने का जो सूत्र होता है कॉस थीटा बराबर, वो क्या होता है, ए डॉट बी बट्टे में मापांक ए गुणा मापांक बी। ठीक है, सो प्रश्न में आ जाओ। हमें प्रश्न में क्या दे रखा है, ये ए दे रखा है हमें i plus J minus k, और बी हमें दे रखा है i minus J plus k। मैं क्या, क्या करता हूँ, मापांक ए निकाल देता हूँ यहाँ पर और यहीं पर मापांक बी निकाल देता हूँ।
आई का गुणज क्या है? एक का वर्ग, जे का गुणज क्या है? एक का वर्ग, के का गुणज क्या है? माइनस एक का वर्ग। तो एक प्लस एक प्लस एक कितना आ जाएगा? अंडर रूट तीन। नीचे वाला भी वही आएगा। आई का गुणज एक का वर्ग, जे का गुणज माइनस एक का वर्ग, के का गुणज एक का वर्ग, one plus one plus one, तो ये क्या आ गया? अंडर रूट तीन। अब हमें निकालना है ए डॉट बी। ए हमारे पास है I plus J minus K dot B हमारे पास है I minus J plus K. I का गुणज एक, आई का गुणज एक कम एक, प्लस माइनस माइनस एक, एक कम एक, minus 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 plus minus, एक कम एक। तो यहाँ मुझे क्या मिल गया? यहाँ मुझे मिल गया माइनस का एक, ठीक है। तो अब ये मान मैं जब यहाँ रखूंगा ऊपर कॉस थीटा बराबर यहाँ क्या आ जाएगा? ए डॉट बी मुझे मिला माइनस का एक और अंडर रूट मापांक ए का मान है अंडर रूट तीन, मापांक बी का मान है अंडर रूट तीन, ठीक। अंडर रूट तीन अंडर रूट तीन तीन हो जाएगा। तो थीटा बराबर क्या हो जाएगा? कॉस इनवर्स माइनस के वन अपॉन थ्री, ये आंसर आ जाएगा। ये हमें हमारा कोण मिलेगा। हर साल एग्जाम में आ जाता है और ये क्वेश्चन आपने कक्षा ग्यारह में ही सीख लिया होगा फिजिक्स में, ठीक है, आराम से हो गया। अगले प्रश्न में हम आ जाते हैं। हमसे क्या बोल रहे हैं कि ये जो अवकल समीकरण है इसका समाकलन गुणज e की पावर माइनस एक्स है। ये बोल रहे हैं इन दोनों के बीच का कोण साठ डिग्री होगा, तो ये कथन क्या है? गलत है, साठ डिग्री नहीं आया, कुछ और आ रहा है। तीसरे वाले में आ जाओ, तो ये है ना रैखिक अवकल समीकरण दे रखा है। अवकल समीकरण हमारे पास क्या दे रखा है? डी वाई बट्टे D X minus Y is equal to cos x. रैखिक अवकल समीकरण का स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होता है? डी वाई बट्टे D X plus P Y is equal to Q के रूप में होता है। ये रैखिक अवकल समीकरण है। ये क्या है दोस्तों? रैखिक अवकल समीकरण, चैप्टर नंबर नौ। सब कुछ मैंने पढ़ा रखा है, डिस्क्रिप्शन एक बार जरूर चेक करें, ठीक। तो P के स्थान पर क्या है? Y का गुणज माइनस एक, Q के स्थान पर क्या है? Cos x। मुझे क्या निकालना है? समाकलन गुणक, अंग्रेजी में बोलते हैं इंटीग्रेटिंग फैक्टर, जिसका सूत्र होता है ए की power p d x. P क्या है? माइनस के वन, बाहर आ जाएगा डी एक्स, डी एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है? एक्स। तो ये बोला समाकलन गुणक ए की पावर माइनस एक्स होगा, तो ये जो कथन है बिल्कुल सही है।
कह रहे हैं एक फंक्शन हमारे पास हमको दे रखा है जो x से y में जा रहा है, एक आच्छादक फलन है, तब f का परिसर y है, ये कथन सही है या गलत है? देखो सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, कुछ हाई फाई चीज आपसे नहीं पूछ रहा है, बेसिक चीज पूछ रहा है, एकदम बेसिक। देखो हमारे पास जो फंक्शन है वो x से y में जा रहा है, ये x है और ये y है, और ये इसने बोल क्या दिया है कि आच्छादक फलन है, आच्छादक फलन है। आच्छादक फलन की एक खूबी होती है, क्या खूबी होती है बताओ? कि उसका जो रेंज होता है उसके कोडोमेन के बराबर होता है, ये इसकी खूबी होती है। यानी कि जो प्रांत होता है उसके सहप्रांत के बराबर होता है, प्रांत बोल रहा हूँ, परिसर जो होता है, रेंज मतलब परिसर हिंदी में, को डोमेन को क्या बोलते हैं? प्रांत, सहप्रांत, ठीक है। तो सहप्रांत किसके बराबर होता है? परिसर के बराबर होता है। तो f का परिसर, परिसर क्या होगा? Y के बराबर होगा। परिसर सहप्रांत, सहप्रांत क्या होता है? Y होता है। X क्या होता है? प्रांत होता है, ठीक। तो जो परिसर है y के बराबर होगा। तो ये जो कथन है ये बिल्कुल सही है, ठीक। अगले प्रश्न में आ जाओ कि टेन इनवर्स इतना प्लस टेन इनवर्स इतना, टेन इनवर्स एक बट्टे पाँच के बराबर है या नहीं है, ये आपको बताना है। तो ऐसे तो बता नहीं सकते हम, है ना, हल करना पड़ेगा। पांचवें नंबर में आ जाओ, हल करते हैं। हमारे पास हमको क्या दे रखा है, टेन इनवर्स एक बट्टा दो प्लस टेन इनवर्स एक बट्टा तीन, ठीक है, ये ले लिया। आप जानते हो फॉर्मूला, क्या जानते हो कि भैया tan inverse x plus tan inverse y का जो सूत्र होता है वो होता है tan inverse x plus y बट्टे में वन माइनस एक्स वाई। ये एक्स की जगह पर है, ये वाई की जगह पर है। Tan inverse x plus y एक बट्टा दो और वाई की जगह पर है एक बट्टा तीन बट्टे में वन माइनस एक बट्टा दो एक बट्टा तीन, ठीक, रख दिया हमने। हल करेंगे, लॉस ऑफ आ जाएगा दो तिया छः, तीन एक कम तीन, दो एक कम दो, दो तिया छः, छः एक कम छः, एक एक कम एक। टेन इनवर्स इसके बट्टे में छः, इसके बट्टे में छः कटा, तीन और दो पाँच, छः में से घटाएंगे पाँच, पाँच कम पाँच, तो टेन इनवर्स वन आ गया। और ये बोल रहा है कि टेन इनवर्स एक बट्टा पाँच आएगा तो गलत है, ये कथन क्या है, गलत। और इसका मान कितना होगा, टेन इनवर्स वन का मान पाई बाई फोर।
अगर हम पूरा हल करें तो। ठीक है जी, तो ये स्टेटमेंट क्या है हमारा, गलत है। ठीक है जी, आगे बढ़े। हमसे क्या बोल रहे हैं, ये ए है मैट्रिक्स, ये बी मैट्रिक्स है, तो ए बी की अगर गुणा करें तो उसकी कोटि एम क्रॉस पी होगी। तो देखो इसके आखिर में जो होना चाहिए इसके स्टार्टिंग में वही होना चाहिए गुणा होने के लिए। एन है एन है, गुणा हो जाएगी। तो यहाँ से एम बचा, यहाँ से पी बचा है, एम पी। तो कथन पूरा सही है। ठीक है, कथन पूरा क्या है दोस्तों, सही है। कोई डाउट या कोई दिक्कत यहाँ तक बताइए, मुझे नहीं लगता कि आपको कोई डाउट या दिक्कत होगी यहाँ तक। ठीक है, आगे बढ़े अगले में। तो ये जो क्वेश्चन है आगे, ये आपको अगली वाली वीडियो से देखने को मिलेंगे। क्या करें, अगले वाले वीडियो से करें या यहीं पर करें? चलो करते हैं एक दो क्वेश्चन और, लेकिन उसके बाद जितने भी प्रश्न हैं देख रहे हो सारे board exam के क्वेश्चन है। एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन ही एग्जाम में आते हैं बार बार। चलिए छठे नंबर पे आ जाओ। कह रहे ये ए है और ये बी है, फंक्शन मेरा ये दे रखा है, एक से एक चार दे रहा है, दो पाँच दे रहा है, तीन छः दे रहा है। ए से बी तक एक फलन है, तो सिद्ध कीजिए कि एफ एक एक की फलन है। ठीक है, तो छठे नंबर पे आ जाते हैं। भाई इतना आसान क्वेश्चन है। ठीक है, ए मेरे पास क्या दे रखा है, वन टू थ्री। बी मेरे को क्या दे रखा है, चार पाँच छः, चार पाँच छः सात दे रखा है। और फलन जो मेरा जा रहा है प्रश्न में दे रखा है, एक मुझे दे रहा है चार, दो मुझे दे रहा है पाँच और तीन मुझे दे रहा है छः। ठीक है, अगर मैं चित्र बना के दिखाऊं, क्योंकि चित्र से दूध का दूध और पानी का पानी हो जाता है। फलन ए से बी में जा रहा है, वन मुझे फोर दे रहा है, टू मुझे फाइव दे रहा है। ऐसे आप एग्जाम में भी चित्र बना सकते हो, लेकिन पेंसिल से बना। तीन मुझे छः दे रहा है, तो सिंगल इनपुट सिंगल आउटपुट दे रहा है, एक इनपुट एक ही आउटपुट दे रहा है, तो ये एक एक ही है। और हमें क्या सिद्ध करना है, एक एक ही तो सिद्ध करना है। तो लिखेंगे चूंकि एफ वन मुझे क्या दे रहा है, चार दे रहा है, एफ टू मुझे पाँच दे रहा है और एफ थ्री मुझे छः दे रहा है। तो आप हिंदी में क्या लिखोगे, चूंकि प्रांत का प्रत्येक अवयव, प्रत्येक अवयव का चित्रण अद्वितीय है, यानी कि अंग्रेजी में बोले तो यूनिक है, इसीलिए यह एक एक ही है। बस इतना सही लिखना था।
हो गया बड़े आराम से, ठीक है जी। तो ये क्वेश्चन भी आपका बड़े आराम से बन गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। कह रहे हैं जांच कीजिए कि ये जो समुच्चय है वन टू थ्री फोर दे रखा है, आर संबंध मुझे ये दे रखा है, रिलेशन मुझे ये दे रखा है, संबंध स्वतुल्य संक्रामक है किंतु सममित नहीं है, ये आपको बताना है, ठीक है। चलिए करते हैं। और हमें सेट क्या दे रखा है, माना समुच्चय का नाम मैंने ए मान लिया, जो कि हमें दे रखा है वन टू थ्री फोर, और जो मेरे को संबंध दे रखा है प्रश्न में वन कॉमा टू, फिर मुझे दे रखा है two comma two, one comma one, four comma four, one comma three, three comma three and three comma two, ठीक है। ये चीज़ हमको दे रखी है। अब यहाँ ध्यान से देखो, अगर मुझे चेक करना है, पहले नंबर पे चेक करते हैं स्वतुल्य। स्वतुल्य का मतलब खुद का संबंध खुद के साथ, सिंपल सी बात है। इसके पास कितने मेंबर है, वन टू थ्री फोर, खुद का संबंध खुद के साथ, वन कॉमा वन और क्या है two comma two, three comma three, क्या फोर कॉमा फोर है इसके पास? अरे फोर कॉमा फोर भी तो है, तो सारे हैं, ठीक है। प्रत्येक अवयव चार है, चारों हैं, देखो टू कॉमा टू है, वन कॉमा वन है, फोर कॉमा फोर है और थ्री कॉमा थ्री भी है। तो जो चीज़ सिद्ध होती है उसको कैसे लिखा जाता है, चूंकि A comma A belongs to R है, for every A belongs to set A, ठीक है। अतः अतः यह स्वतुल्य है। स्वतुल्य तो आपने दिखा दिया। नेक्स्ट आपको क्या दिखाना है, नेक्स्ट आपको चेक करना है सममित, ठीक है, सममित चेक करना है। नंबर टू आपको चेक करना है सममित। अगर ए का संबंध बी के साथ होता है ना, तो बी का संबंध भी हमें ए के साथ दिखाना होता है। और कोई चीज़ अगर मना करनी है तो उसे बाई एग्जाम्पल मना करते हैं। सो यहाँ देखो, एक एक ले लेते हैं, चूंकि वन कॉमा टू आर में है, क्या टू कॉमा वन आर में है? वन कॉमा टू आर में था ना, क्या टू कॉमा वन आर में कहीं दिख रहा है क्या? नहीं दिख रहा है, मना कर दिया। वन कॉमा टू आर में था लेकिन टू कॉमा वन आर में नहीं है, अतः यह सममित नहीं है, सममित नहीं है, ठीक। नंबर तीसरा चेक करो। तीसरा हमारे पास क्या है, संक्रामक चेक करना है। संक्रामक के लिए क्या होता है, अगर ए का संबंध बी के साथ है, बी का संबंध सी के साथ है, तो ए का संबंध भी सी के साथ होना चाहिए, ठीक है। तो देखो अगर एग्जाम्पल यहाँ देखें, <clears throat> जैसे यहाँ पे देखो वन का संबंध तीन के साथ है, कुछ डिफरेंट होना चाहिए ना। वन का संबंध तीन के साथ है, तीन पे ख़त्म हो रहा है, तीन से स्टार्ट होना चाहिए। तीन का संबंध दो के साथ है तो वन का दो के साथ होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ लिख के देखो, जब कोई चीज़ प्रूफ करोगे ना उसे बाई लैंग्वेज लिखते हैं। यदि ए का संबंध बी के साथ है, बी पे ख़त्म हो रहा है, बी से शुरू करो, यदि बी का संबंध सी के साथ है तो इट इम्प्लाइज कि ए का संबंध भी सी के साथ है। चूंकि करके लिख सकते हो यहाँ पर दिखाने के लिए कि देखो भैया वन का संबंध तीन के साथ है, तीन पे शुरू हुआ, तीन पे, तीन पे ख़त्म हुआ, तीन से शुरू हो रहा है। तीन का संबंध दो के साथ है तो एक का संबंध दो के साथ होना चाहिए। क्या एक का संबंध दो के साथ है? बिल्कुल है। यहाँ देखो वन का संबंध दो के साथ है, अतः यह, अतः यह संक्रामक है। यही प्रश्न में सिद्ध करना था कि यह स्वतुल्य होगा, ठीक है, संक्रामक होगा, लेकिन सममित नहीं होगा। हो गया प्रूफ बड़े आराम से। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न में, सातवें नंबर में, ठीक है। क्या रहे sine inverse x, sine inverse minus theta को ये प्रूफ करके दिखाना है, ठीक है जी। सातवें नंबर का क्वेश्चन है, सिद्ध करना है, ठीक है। और ये क्वेश्चन आपके बेसिक नॉलेज पर बेस्ड क्वेश्चन है, इसको हमें क्या करना है, सिद्ध करना है। तो हर चीज़ ज़रूरी होती है, ठीक है। इस क्वेश्चन से ये सिद्ध होता है। हमें क्या सिद्ध करना है कि साइन इनवर्स माइनस एक्स जो है वो माइनस के साइन इनवर्स एक्स है, यही सिद्ध करना है ना जी, बिल्कुल। जहाँ एक्स जो आ रहा है वो माइनस वन से वन के बीच में है इसकी रेंज, ठीक है। तो देखो सिद्ध कैसे करेंगे, माना, ठीक है, साइन इनवर्स एक्स को यहाँ मान लेता हूँ, थीटा मान लेता हूँ, माना साइन इनवर्स माइनस एक्स को मैंने थीटा मान लिया, तो साइन इनवर्स इधर आके क्या हो जाएगा, साइन थीटा हो जाएगा, माइनस के एक्स क्या आ जाएगा, साइन थीटा आ जाएगा। इस माइनस को मैं इधर शिफ्ट कर देता हूँ तो ये माइनस के साइन थीटा हो जाएगा। और आप जानते हैं माइनस साइन थीटा को मैं लिख सकता हूँ, क्योंकि आप जानते होगे ना साइन माइनस का थीटा क्या होता है, माइनस के साइन थीटा होता है। तो इस माइनस को मैं इस तरीके से भी लिख सकता हूँ, साइन माइनस के थीटा। कोई दिक्कत बताइए, कोई परेशानी? अभी साइन को इधर ले जाओ, तो क्योंकि इधर एक्स है तो साइन इनवर्स एक्स क्या आ जाएगा, माइनस थीटा के बराबर।
ठीक है, और इस नेगेटिव को इधर ले जाऊं तो साइन इनवर्स ये नेगेटिव लग गया, ये थीटा आ गया, थीटा बराबर क्या आ गया, साइन इनवर्स एक्स। ठीक, तो आपको अब थीटा का मान रख दो, थीटा आपने इसको माना था साइन इन, थीटा की जगह पर क्या है साइन इनवर्स माइनस एक्स, इसके जगह ये मान रख दो तो ये आ जाएगा। इसी चीज़ को ये सिद्ध करना था, हो गया सिद्ध, हैंस प्रूव्ड इति सिद्धम। ये हमें क्या करना था, सिद्ध करना था। ठीक है जी, तो ये क्वेश्चन भी हमारा आराम से बन गया। अथवा में आ जाओ, ठीक है जी, अथवा वाले प्रश्न में आ जाओ, इसको हमें सिद्ध करना है। तो ये क्वेश्चन वैसे तो आप जानते हो कि sine inverse x plus cos inverse x का मान क्या होता है, पाई बाई टू होता है। अब आपको इसको सिद्ध करके दिखाना है भाई, ऐसे बात नहीं बनेगी। ठीक है, ये दो नंबर में पूछा हुआ पूछा गया प्रश्न है। तो यहाँ लिखेंगे सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है, sine inverse x plus cos inverse x किसके बराबर है, पाई बाई टू के बराबर है। ये हमें सिद्ध करना है। तो हम क्या लिखेंगे, बायां पक्ष लेने पर, ठीक, बायां पक्ष ले लो, sine inverse x plus cos inverse x, ये मैंने ले लिया, इसको मुझे पाई बाई टू ला के सिद्ध करना है। अब मैं क्या करूंगा, माना साइन इनवर्स एक्स को मैंने ए मान लिया और इसको मैं बी मान लेता हूँ, कॉस इनवर्स एक्स को मैंने बी मान लिया, ये इधर आ जाएगा। तो देखो साइन ए किसके बराबर हो जाएगा, एक्स, वाह, ये इधर आ जाएगा, और कॉस बी ये किसके बराबर हो जाएगा, एक्स। कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं होगी। इसको समीकरण एक बोल लो, इसको समीकरण नंबर दो बोल लो, ये भी एक्स है, ये भी एक्स है, तुलना कर दोगे समीकरण एक और दो की, समीकरण एक तथा दो से तुलना कर दिया तो साइन ए का मान क्या हो जाएगा, कॉस बी के बराबर हो जाएगा। इधर साइन इधर कॉस है, तो कॉस को साइन के पदों में लिखो। आप जानते हो कॉस थीटा को मैं लिख सकता हूँ साइन नब्बे माइनस के थीटा लिख सकता हूँ, तो कॉस बी को मैं लिख सकता हूँ साइन नब्बे बोले तो पाई बाई टू, थीटा की जगह पर यहाँ क्या है बी, इधर क्या है साइन ए, तुलना करूंगा साइन से साइन हट जाएगा तो क्या बचेगा a pi by two minus का बी, माइनस का बी इधर के क्या हो जाएगा प्लस का बी, तो क्या आ जाएगा, पाई बाई टू। अब आपको क्या करना है, ए और बी के मान रख देने हैं। ए का मान क्या है साइन इनवर्स एक्स, बी का मान क्या है कॉस इनवर्स एक्स, रख दो यहाँ पर साइन इनवर्स एक्स, बी का मान है कॉस इनवर्स एक्स, और इसी को हमें क्या सिद्ध करना था, pi by two. Hence proved, इति सिद्धम। कोई डाउट, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो बाकी के जो क्वेश्चंस हैं वो आपको नेक्स्ट वाले पार्ट में मिलेंगे। नेक्स्ट वाला पार्ट आपको तभी मिल पाएगा जब इस वीडियो पे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर आएंगे, और नेक्स्ट पार्ट कराने के बाद मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा।